पब्लिक टीवी आपकी आवाद विधायक का साफ कहना है कि चोर पुलिस से मिले हुए हैं और पुलिस चोरों से लूट रोकने की बजाए पुलिस खुद व्यापारी और किसानों को लूट रही है गुंडागर्दी और अपराद बढ़ रहे हैं संभल विधायक अजीत यादब का ये बयान उस समय सामने आया जब विधायक के सिर गुंडाओ से सपा को बाहर का रास्ता दिखाने का सहरा बना है इसी बीच बवराला के घी विअपारी को गुंडाओ थाने के करीब दिन दाहाणे लूटने का ममला आया विअपारियों से मिलने पहुचे भाजबा विधायक ने लूट और अपराद को सीधे सीधे पुलिस को जिमेदार ठहराते हुए कहा कि चोर पुलिस से मिले हुए है और पुलिस चोरों से लूट रोकने की जगह डायल हंडेड ब्यापारियों और किसानों को लूट रही है कि यह सौमंदार बुप्ता जी हैं बहोंगी अच्छे दिए अपना बयापार करने थे जुनावईी बज्आर जाते हैं यहां के बवर्ला के बहुत से बयापारियों और पास्वडन की रोकल यापा नह recycling है और वहाँ से अपने बाव्राला सौं को भरबर हाबसाराई वहां पर इन दाड़े लूट लिया बने आगे और ये गतनाएं पहले भी कई वार हो चुकी है लेकिन अभी तक इन गतनाओं का पर्दा फास में हुआ और है वो पुलिस्ट वालों से मिले दूए हैं अगर उसका पर्दा फास नहीं करती है तो हम आंदोलन बजार बन चक्का जाम करने पर उतारू हो जाएंगे क्योंकि हमारे से पहले भी हमारे ब्यवपारियों के संग तो कई घटनाएं हो चुकी हैं जिसका खुलासा आस तक कुछ नहीं हुआ इसलिए ब्यवपारी कब तक दबा रहेगा अब ब्यवपारी जाग रुक है और वह संगर्ष करने के लिए तयार है मैं जुदावी बजारी से तगादा लेके आ रहा था उने उपर रंगिया और किला के ने पैसे छिएक लेगे तो पुलिस पर शासनप से आप उने थाने गई थिर थाने आप अपने तहरी दी तो क्या क्या कहना आएंका अब तो यह चाहरा किया हमारी जो है पुलिस पुलिस क्या कह रही है इस पुलिस तो यह लोग कहा रहे हैं आप जल्बी जल्बी चौवीश घंटे के अंदर अंदर आपका बरता हुट करते हैं